हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टडी नर्सिंग कॉन्सेप्ट पे। मेरा नाम है शिवम शुक्ला और मैं आज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने जा रहा हूँ। ये जो टॉपिक है ये जुड़ा हुआ है नर्सिंग की CHO vacancy से और इस टॉपिक का नाम है Certificate In Community Health, मतलब CCH। तो ये Certificate In Community Health kya hai और जो CHO की रिक्वायरमेंट है, मतलब Community Health Officer में जो रिक्वायरमेंट है उसमें इसको क्यों ऐड कर दिया गया। अभी आपको अगर याद हो कि जो मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश ने 3800 vacancy निकाली है और इस 3800 vacancy में उन्होंने कहा है कि वही एलिजिबल हैं जिनके पास ये सर्टिफिकेट है CCH का, Certificate In Community Health. तो हम बात करने वाले हैं कि ये Certificate In Community Health kya hai, ये सर्टिफिकेट कैसे मिलता है, इसकी ज़रूरत क्या है और क्या GNM के स्टूडेंट्स और जो OLD BSc nursing या पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग के स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने 2019 से पहले बीएससी नर्सिंग की है, उनका क्या फ्यूचर होने वाला है आगे चल के CHO की vacancy में। तो ये बहुत सारी बातें हम करने वाले हैं, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है आपके लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए बात करते हैं कि ये Certificate In Community Health यानी CCH है क्या। तो देखिए अभी हुआ क्या कि जो मध्य प्रदेश गवर्नमेंट है, एमपी एनएचएम ने क्या किया कि जॉब निकाली CHO पोस्ट के लिए और ये CHO पोस्ट के लिए 3800 जॉब उन्होंने निकाली, 3800 जॉब्स। तो ये 3800 जॉब जो उन्होंने निकाली, उन्होंने कहा कि भैया इसमें वही एलिजिबल हैं, वही Community Health Officer MP में बन सकते हैं जिन्होंने बीएससी नर्सिंग की हो और उनके करिकुलम में ऐड हो Certificate In Community Health, या फिर उन्होंने पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग की हो और उनके भी करिकुलम में क्या ऐड होना चाहिए, Certificate In Community Health. या फिर वो स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं जो कि बीएससी नर्सिंग फाइनल ईयर में हैं और उनके भी सिलेबस में, या post basic BSc nursing final year में हैं और उनके भी सिलेबस में क्या जुड़ा हुआ है, Certificate In Community Health. इसका मतलब यहाँ केवल वही कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं जिनके पास सर्टिफिकेट है community health का। GNM यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते हैं। OLD BSc nursing या पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग यानी 2019 से पहले वाले बच्चे नहीं कर सकते हैं अप्लाई। ये मैं क्यों कह रहा हूँ कि 2019 से पहले वाले बच्चे अप्लाई नहीं कर सकते हैं, वो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अगर आपको ये स्लाइड दिख रही है, ये है इंडियन नर्सिंग काउंसिल का यानी INC का एक नोटिफिकेशन। ये नोटिफिकेशन अगर आप देखेंगे तो 2019 में निकाला गया था। इस नोटिफिकेशन में ये कहा गया कि जो बीएससी नर्सिंग के स्टूडेंट हैं और पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग के स्टूडेंट हैं, उनके सिलेबस में इंटीग्रेट कर दिया गया है एमएलएचपी प्रोग्राम। एमएलएचपी प्रोग्राम का मतलब है mid level health care provider, जिसको आज आप कह रहे हो Certificate In Community Health. तो Certificate In Community Health add कर दिया गया इन द सिलेबस ऑफ किसके, बीएससी नर्सिंग और पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग के। कब ऐड किया गया? 2019 में।
यानी 2019 में, 2020 में और इसके बाद जो स्टूडेंट्स बीएससी नर्सिंग करेंगे या पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग करेंगे, उनके सिलेबस में, फाइनल ईयर के सिलेबस में पहले से ही CCH कम्युनिटी, जो Certificate In Community Health है उसको पहले से ही ऐड कर दिया गया, जिसको यहाँ एमएलएचपी कहा गया है। यानी 2019 से पहले ये सिलेबस में ऐड ही नहीं था, और अगर 2019 से पहले सिलेबस में ऐड ही नहीं था तो किसी के पास ये सर्टिफिकेट है ही नहीं। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि 2019 से पहले वाले स्टूडेंट्स के पास ये सर्टिफिकेट नहीं है, केवल 2019 के बाद वाले स्टूडेंट के पास ये सर्टिफिकेट है। अब इस सर्टिफिकेट के लिए क्या करना पड़ता था कि आईएनसी ने क्या किया कि कुछ 19 टॉपिक ऐड कर दिए थे। ये 19 टॉपिक हैं, ये बीएससी फोर्थ ईयर जो फाइनल ईयर है या पोस्ट बेसिक फाइनल ईयर में उन्होंने ये ये कुछ टॉपिक ऐड कर दिए। इसको पढ़ने के बाद बच्चा खुद ब खुद उसको वो सर्टिफाई हो जाता है कि उसने एमएलएचपी का कोर्स कर रखा है। अब ऐसे बच्चों को क्या करना पड़ेगा कि कहीं भी CHO की अगर पोस्ट निकलती है तो ये सीधे अप्लाई करेंगे, अप्लाई करने के बाद एक एंट्रेंस टेस्ट देंगे और एंट्रेंस टेस्ट करने के बाद इनकी सीधे ज्वाइनिंग हो जाएगी CHO पोस्ट के लिए। इसका मतलब यह है कि इनको कोई छः महीने की ट्रेनिंग करने की ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं ज़रूरत है? क्योंकि ये पहले ही अपने सिलेबस में पढ़ के आ रहे हैं सारी चीज़ें। तो देखिए गवर्नमेंट का फ़ायदा क्या है? गवर्नमेंट का फ़ायदा ये है कि इनको छः महीने की एडिशनल ट्रेनिंग नहीं करानी पड़ रही। जो बच्चा पढ़ के आ रहा है वो सीधे पढ़ के आ रहा है CHO का कोर्स, तो गवर्नमेंट का ये फ़ायदा हो जा रहा है। अब बच्चों का नुकसान क्या हो रहा है? बच्चों का नुकसान ये है कि GNM के जो स्टूडेंट्स हैं या फिर जो ओल्ड स्टूडेंट हैं उनके पास ये करिकुलम है ही नहीं, ये सिलेबस है ही नहीं उनके सिलेबस में, और साथ ही साथ उनको ये सर्टिफिकेट भी अभी नहीं मिला है। तो अब बात यह आती है कि जो GNM students हैं या OLD BSc nursing और पोस्ट बेसिक nursing students हैं उनका फ्यूचर क्या होने वाला है। तो देखिए अभी तक क्या है कि अभी तक गवर्नमेंट क्या करती थी कि जब CHO की पोस्ट निकालती थी, CHO की पोस्ट के लिए वो एंट्रेंस कराते थे, एंट्रेंस में जो पास होते थे उनका छः महीने का ट्रेनिंग कराते थे और सिक्स मंथ ट्रेनिंग कराने के बाद CHO की पोस्टिंग कराते थे। तो अभी तो केवल एमपी गवर्नमेंट ने ऐसा किया है कि एमपी में अभी उन्होंने ऐसा किया है कि किसी भी जीएनएम और OLD BSc nursing student को उन्होंने नहीं लिया है, बाकी गवर्नमेंट ने अभी ऐसा नहीं किया है। तो एक तो ये अच्छी बात है। दूसरा यह है कि हो सकता है कि देखिए, चूंकि अभी केवल दो ही बैच ऐसे हैं जिनके पास कम्युनिटी जो Certificate In Community Health है वो उनके पास है, दो ही बैच 2019 और 2020। इसका मतलब जब भी कोई जॉब निकलेगी तो उसमें जो अप्लाई करने वाले कैंडिडेट होंगे ना वो बहुत कम होंगे, और अगर एप्लीकेंट्स नहीं मिलेंगे किसी भी सरकार को तो उसको क्या करना पड़ेगा, उसको मजबूरी में ही बाकी स्टूडेंट्स को भी एलिजिबल करना पड़ेगा और एलिजिबल करने के बाद इनको नेसेसरी ट्रेनिंग देनी पड़ेगी। तो ये एक एक संभावना है कि हो सकता है आगे चल के गवर्नमेंट को ये पता चले कि हाँ स्टूडेंट्स कम हैं अभी, तो हमें क्या है कि ट्रेनिंग देनी पड़ेगी। एक तो बात ये हो गई।
तो अब दूसरी बात क्या है, दूसरी बात यह है कि देखिए CHO जो है ना, CHO की पोस्ट ये है कॉन्ट्रैक्ट जॉब, तो ये कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब है। अगर आप बीएससी नर्सिंग के स्टूडेंट हैं, जीएनएम के स्टूडेंट हैं या OLD BSc nursing के स्टूडेंट हैं, तो आपके पास बहुत सारा फ्यूचर पड़ा हुआ है। आप किसी भी इंस्टीट्यूट के nursing officer के लिए अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी प्राइवेट इंस्टीट्यूट में जॉब कर सकते हैं, आप as a nursing tutor job कर सकते हैं। तो बहुत सारी संभावनाएं हैं। तो मेरे ख्याल से एक स्टेट में इन्होंने सर्टिफिकेट मांग लिया या एक स्टेट में ये जीएनएम वाले या OLD BSc nursing students को अगर नौकरी नहीं दे रहे हैं तो कोई इतना बड़ा फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि केवल ये एक जॉब की बात है और वो भी कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब। तो मेरे ख्याल से कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। लेकिन फिर भी जीएनएम और OLD BSc nursing students को सरकार को एक ट्रेनिंग करानी चाहिए और ट्रेनिंग कराने के बाद उनको भी इस तरह की जॉब के लिए एलिजिबल बनाना चाहिए। तो ये हो गई सारी information certificate in community health के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो जरूर शेयर करिएगा। Thank you very much.